प्रयागराज में उमेश पाल अपहरण केस के मुख्य आरोपी माफिया अतीक अहमद को पुलिस गुजरात की साबरमती सेंट्रल जेल से नैनी सेंट्रल जेल लेकर आ गई है। अतीक के पहुंचने से पहले नैनी जेल के बाहर सुरक्षा व्यवस्था बढ़ा दी गई। वहीं अशरफ के प्रयागराज पहुंचने के बाद यहीं रखा जाएगा। जेल में माफिया अतीक को हाईएस्ट सिक्योरिटी बैरक में रखा जाएगा और सीसीटीवी कैमरों से बैरक लैस होगी। वहीं अशरफ को भी दूसरी बैरक में रखा जाएगा। डीजीपी मुख्यालय की तरफ से मॉनिटरिंग की जाएगी। इसके अलावा कारागार मुख्यालय में लाइव फीड वीडियो वॉल पर रहेगी। इसे लेकर डीजी कारागार की ओर से आवश्यक दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। माफिया अतीक को लाने के लिए यूपी पुलिस के काफिले को करीब 24 घंटे का समय लगा। माफिया अतीक को यूपी पुलिस कड़ी सुरक्षा के बीच तीन राज्यों को पार करके लाई है। पुलिस अतीक को गुजरात, मध्य प्रदेश, राजस्थान होते हुए प्रयागराज नैनी जेल में लाई।